जो भी YouTube के लिए वीडियो बनाते हैं उस पर यहाँ पे दो चीज़ सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। सबसे पहला होता है आपकी वीडियो का थंबनेल और दूसरा होता है आपके वीडियो का Title. थंबनेल से ही लोग हमारे वीडियो पे क्लिक करते हैं और Title जितना अट्रैक्टिव Title हम लिख पाएंगे उतना ही हमारा वीडियो के लिए बेटर होता है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पे मैं आप लोगों से शेयर करूंगा Title के बारे में कि Title लिखने के टाइम में कौन-कौन सी चीज़ हमें ध्यान में रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तब जाके हमारे वीडियो में जो क्लिक आने का, व्यूज़ आने का चांस है वो थोड़ा ज़्यादा बन जाता है। तो अगर आप किसी भी वीडियो का Title लिख रहे हो तो यहाँ पे दो तरीके से अगर आप Title में फोकस करोगे तो बहुत अच्छा होता है। पहला होता है सर्चेबल Title. किसी भी एक Title को जब आप लिख रहे हो तो आप सर्चेबल Title लिख सकते हो। जैसे आ, मैं यहाँ पे उदाहरण स्वरूप मैं आपको बताना चाहूँगा कि जैसे YouTube में वीडियो अपलोड कैसे करें, ये एक सर्चेबल Title है, या फिर थंबनेल कैसे बनाए, ये एक सर्चेबल Title है। अगर आप सर्चेबल Title लिखते हो और आपकी जो टारगेट ऑडियंस है उनको अगर ये चीज़ पता चलता है कि इन्होंने यहाँ पे थंबनेल कैसे बनाया वो डायरेक्ट इन्होंने बताया है, तो इस पे जो इंटरेस्ट है वो बहुत ज़्यादा हो सकता है जिनकी ज़रूरत है वो। दूसरे जो तरीका है दोस्तों वो है दोस्तों अट्रैक्टिव Title को आप कैसे लिखोगे। जैसे ऐसे कुछ चीज़ें जो आपके साथ कुछ नया हुआ है या फिर ऐसे कुछ लोग हैं जो YouTube में बहुत ज़्यादा लोग जानते हैं, उनके विषय में ऐसा जो लोग जो यहाँ पे आशा नहीं करते हैं वो चीज़ें आप यहाँ पे लिखना। जैसे किसी भी चीज़ को आप दिखा रहे हो, जैसे किसी चीज़ यहाँ पे कलर कोई येलो है लेकिन आप कह रहे हो कि ये येलो नहीं है, तो इस तरीके से अट्रैक्टिव किसी Title को भी आप लिख सकते हो। तो Title लिखने के टाइम पे दोस्तों आप ये दो चीज़ फॉलो कर सकते हो यानी यूज़ कर सकते हो, एक है सर्चेबल और दूसरा है अट्रैक्टिव Title. अब दोस्तों जब आप Title को लिखोगे तो यहाँ पे हमें क्या चीज़ ध्यान देना ज़रूरी है। जैसे आपका जो Title है वो बिल्कुल शॉर्ट Title होनी चाहिए। अगर आप एक लॉन्ग Title लिखोगे तो जो ब्राउज फीचर में लोग जब आपकी वीडियो को देखेंगे तो आपका जो Title है वो पूरा वो पढ़ नहीं पाएंगे। तो जितना शॉर्ट्स आप Title लिखोगे, चाहे आप अट्रैक्टिव Title लिखो या फिर आप कुछ सर्चेबल Title लिखो, लेकिन आप अगर शॉर्ट लिखोगे, शॉर्ट कीवर्ड लिखोगे तो बहुत ज़्यादा इफेक्टिव होगा। Title जो लिखोगे वो बिल्कुल एक्यूरेट Title होनी चाहिए। वीडियो के अंदर जो चीज़ आप बता रहे हो बिल्कुल उसी को अगर आप Title पे लिखोगे तो आपकी जो वॉच टाइम है वो इंक्रीज होने का चांस ज़्यादा होगा, क्योंकि जिनका इस वीडियो का ज़रूरत होगा वो क्लिक करेंगे आपके Title को देखने के बाद, और वीडियो के अंदर आप अगर वही चीज़ बता रहे हो तो आपकी इस वीडियो की जो वॉच टाइम है वो बहुत ज़्यादा होगा।
कुछ लोग क्या करते हैं कि पूरा वीडियो की जो Title है वो स्मॉल लेटर में लिख देते हैं या फिर कुछ लोग बिल्कुल कैपिटल लेटर में लिख देते हैं। मैं यहाँ पे कहना चाहूँगा कि जब भी आप Title लिखोगे तो आपके Title में जो इम्पॉर्टेंट जो वर्ड्स या फिर इम्पॉर्टेंट जो वर्ड्स है उसको आप थोड़ा हाईलाइट करने के लिए आप उसे कैपिटल लेटर में यूज़ कर सकते हो। अगर आप बहुत ज़्यादा कैपिटल लेटर यूज़ करोगे तो आपकी एक अट्रैक्टिव Title दोस्तों नहीं बनेगा। अब दोस्तों बहुत लोगों का ये दिक्कत होता है कि किसी भी वीडियो में सी टी आर हाई हो जाता है। आपकी जो एनालिटिक्स है उस पर जाके आप समझ सकते हो कि आपकी जो Title है, आपकी जो थंबनेल है वो कितना आपकी ऑडियंस पर यहाँ पे अफेक्ट हो रहा है, कितना आपकी ऑडियंस को यहाँ पे अट्रैक्ट कर पा रहा है। आपकी एनालिटिक्स में जाके अगर आप आपने मानो अभी किसी वीडियो को पब्लिक किया और नेक्स्ट जो 24 आवर जो आपका आएगा उसके अंदर जाके आप अगर उस वीडियो का एनालिटिक्स अगर आप जाके देखोगे तो यहाँ पे हो सकता है किसी का सी टी आर बहुत हाई है और जो वॉच टाइम है वो ज़्यादा नहीं है, वॉच टाइम बहुत कम है, यानी आपका वॉच टाइम नॉर्मल से मुकाबला कम है। तो यहाँ पे आप समझ सकते हो कि आपने एक अच्छा थंबनेल ज़रूर बनाया है, लेकिन वीडियो की जो वॉच टाइम है वो आपका कम है, क्योंकि आपकी जो वीडियो के अंदर जो चीज़ें आपने बताया है वहाँ पे आपका ऑडियंस जो है वो रिटेंशन नहीं दिए, यानी उनको पसंद नहीं आया वीडियो। तो इस चीज़ को देख के आप अपने थंबनेल और आपने जो Title है दोनों के साथ अगर अच्छी तरीके से अगर आप दोनों के कॉम्बिनेशन कर सकते हो, जो आपको एनालिटिक्स में जाकर पता चलेगा कि आप यहाँ से आप अपने वीडियो के लिए अच्छा Title और अच्छा थंबनेल किस तरीके से लिखा जाता है उसका कुछ अंदाज़ा आपको मिल सकता है। बहुत लोग कहेंगे कि वीडियो की Title लिखने के बाद क्या हमें बाद में Title हम चेंज कर सकते हैं। अगर आपको ऐसा लग रहा है वीडियो की एनालिटिक्स देखने के बाद कि आपकी जो ऑडियंस है वो अच्छी तरीके से रिटेंशन नहीं दे रहा है या फिर आपकी वीडियो में क्लिक नहीं आ रहा है, तो आप अगर चाहो तो बाद में भी आपकी Title को भी, आपकी थंबनेल को भी आप दोस्तों चेंज कर सकते हो। अगर दोस्तों आपके मन में इसके रिलेटेड कोई भी सवाल है तो ज़रूर मुझे कमेंट करना, मैं आपको रिप्लाई करने की ज़रूर कोशिश करूंगा। हमारी वीडियो अच्छा लगा तो लाइक के साथ चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। मिलते हैं ऐसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए भाई को दीजिएगा इजाज़त। जय हिंद।